So hey guys welcome back to your channel. So guys एक और बेहतरीन ipo का review आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ चुका हूं। गाइस आज हम बात करेंगे popular vehicles and services limited IPO के बारे में। कंपनी करती क्या है, कंपनी का कितना ही स्ट्रॉन्ग बिजनेस मॉडल है when it comes to vehicles, सारी बातें करेंगे। फाइनेंशियल्स के बारे में बात करेंगे, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स जो होते हैं हमारे, जो हम आप लोगों के लिए अपनी हर ipo की वीडियो में एनालाइज करते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। सो गाइस पहले बात करेंगे कंपनी का बिजनेस मॉडल कैसे है, कंपनी को जो रेवेन्यू जनरेशन होता है, जो पैसा आता है वो कितने ही you know diversified portfolio से आता है। So guys without wasting any time सीधे चलते हैं अपने ipo के review पे। सो गाइस जैसे कि आपको पता है, मैं आपको बता रहा था कि popular vehicles and services limited के बारे में बात करेंगे, कंपनी क्या करती है। सो गाइस पहली बात तो आपको ये पता होनी चाहिए जो कंपनी है हमारी, उसका जो मेन काम है, जो उसका मेन बिजनेस है, वो ऑटोमोबाइल डीलरशिप्स का है, ठीक है। ये लग्जरी, सेकेंड हैंड और न्यू कार्स में डील करते हैं और इनके you know जो शोरूम्स हैं, जिनके ज्यादातर इस कंपनी के ज्यादातर ऑपरेशंस बेस्ड हैं, वो बेस्ड हैं आपके तमिलनाडु में, केरला में और कर्नाटका में। इन तीन स्टेट्स में सबसे ज्यादा मेजर ऑपरेशंस बेस्ड हैं इस कंपनी के। और अगर मैं बात करूं, जैसे मैंने आपको बताया कि ऑटोमोबाइल डीलरशिप का काम है कंपनी का, उसमें मारुति आ जाती है, होंडा आ जाती है, जेएलआर आ जाती है, टाटा मोटर्स आ चुकी है, भारत बेंज आ चुकी है। भारत बेंज आपको पता है जो आपके ट्रक्स होते हैं, तो ट्रक्स में भी ये डील करते हैं। मतलब काफी ज्यादा डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो हमारी इस company popular vehicles and services का रहने वाला है। सो गाइस ये पहला बिजनेस मॉडल था इनका। अब नेक्स्ट स्लाइड पे लेके चलता हूं। अब थोड़े और जो बिजनेस मॉडल्स हैं इनके, उनके बारे में थोड़ा बात करते हैं। सो गाइस पहली बात तो आपको ये पता होनी चाहिए कि पैसेंजर vehicles जो होते हैं आपके, जो आपके लग्जरी कार्स के बारे में आपको बताया, उसमें भी ये डील करते हैं। और इन लग्जरी vehicles, लग्जरी vehicles में तो करते ही करते हैं, और ये नॉर्मल vehicles जो आपके you know जो दस पंद्रह लाख की गाड़ियां होती है उसमें भी ये डील करते हैं। और न्यू कार्स भी हो गई, ओल्ड शोरूम्स भी हैं इनके पास। कमर्शियल व्हीकल जैसे मैंने आपको बताया कि भारत बेंज, जिसमें आपके ट्रक्स आ जाते हैं, तो ये भी सेल परचेज का काम ये ट्रक्स का करते हैं। काफी अच्छा इन्वेंट्री इनके पास होती है कमर्शियल vehicles में भी। और गाइस जो थर्ड आपका जो इंपॉर्टेंट और लास्ट पॉइंट है आपके पोर्टफोलियो का, वो है आपका electric two wheelers and three wheeler vehicles. मतलब कमर्शियल में तो काम करते ही करते हैं, पैसेंजर vehicles में भी काम करते हैं, बट ये आपके इलेक्ट्रिकल जो टू व्हीलर vehicles होते हैं, जो हमारी इलेक्ट्रिक स्कूटीज आती हैं, एथर की आती हैं और जो ओला की आती है, उनका भी ये काम करते हैं। और थ्री व्हीलर इलेक्ट्रिक vehicles का भी ये काम करते हैं। और गाइज जैसे कि मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है, both new and old vehicles, दोनों सेगमेंट में, दोनों ही पोर्टफोलियो में, चाहे मैं बात करूं आपके कमर्शियल vehicles की, चाहे मैं बात करूं पैसेंजर vehicles की, दोनों ही इनके पोर्टफोलियो में आते हैं। और गाइज इसके अलावा इनका कार सर्विसिंग, बाइक सर्विसिंग इनका भी काम है, ट्रक सर्विसिंग का, एक्सेसरीज का भी काम है, ये कंपनी फाइनेंसिंग भी करती है, इंश्योरेंसेस भी करती है। सो गाइज काफी ज्यादा डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो मैं बोलूंगा इस कंपनी का, जिन भी चीजों के बारे में आप आज मैंने अभी आपसे बात करी। सो गाइज एक काम करते हैं, अब जरा नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और थोड़ा जानते हैं कि कंपनी के you know जो हमने बात करी शोरूम्स, प्री ओन्ड, जो हमने सर्विसिंग की बात करी, एक्सेसरीज की बात करी, सो गाइस इनके कितने, कहां किस चीज में कितने इन्होंने सेटअप्स बना रखे, थोड़ा उन चीजों के बारे में बात करते हैं। सो गाइस पहले पॉइंट पे आ जाते हैं। सो 59 शोरूम्स हैं हमारे पॉपुलर जो हमारी कंपनी है उसके। और गाइस सेकंड उसमें बात करूं तो 126 sales outlets and booking offices हैं अगर मैं बात करूं अपने पॉपुलर जो हमारी कंपनी है। सो गाइस जो अगर मैं थर्ड उस पर आ जाऊं, थर्ड पॉइंट पे आ जाऊं, तो उसमें लिखा हुआ है thirty one pre owned vehicle showroom, जो मैंने आपको बताया था ना प्री ओन्ड लग्जरी में हम ये भी डील करते हैं, तो प्री ओन्ड लग्जरी में इनके 31 प्री ओन्ड व्हीकल शोरूम्स हैं। अगर मैं फोर्थ पॉइंट पे आपसे बात करूं सो 134 ऑथराइज्ड सर्विस सेंटर है। मैंने आपको बताया था कि गाड़ियों की सर्विसिंग भी करते हैं, टू व्हीलर्स, थ्री व्हीलर्स की और फोर व्हीलर्स में भी, और जो आपके कमर्शियल व्हीकल्स हो गया, जो आपके पैसेंजर व्हीकल्स हो गए, दोनों की ही सर्विसिंग करते हैं। और 134 आउटलेट्स हैं इस कंपनी के, जो मैं पॉपुलर की बात कर रहा हूं आपसे, जो पॉपुलर ipo के बारे में आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूं आज। 40 रिटेल आउटलेट्स भी हैं इस कंपनी के और 24 वेयर हाउसेज हैं। जब मैंने वेयर हाउसेज किस चीज के होंगे, वेयर हाउसेज होंगे एक्सेसरीज के। जो हमने बात करी कि एक्सेसरीज का भी काम है इस कंपनी का, एक्सेसरीज में आ गया। जब आप सर्विसिंग कराने जाते हैं तो उसमें जो ऑयल्स होते हैं आपके, जो you know जो फिल्टर्स होते हैं, उसका भी जो गोडाउन्स की मैं बात करूँ तो जो 24 वेयर हाउसेज है उसमें इस टाइप का सामान इनका स्टोर होता है। जो उनका एक्सेसरीज का सामान जो स्टोर होता है वो तो इनके 24 वेयर हाउसेज में होता है। सो गाइस अब काम करते हैं, अब जरा नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब थोड़ा फाइनेंशियल्स के बारे में बात कर लेते हैं कंपनी के। सो गाइस अगर एसेट्स की बात करूं, हम हमेशा एसेट्स से स्टार्ट करते हैं। 2021 में कंपनी के एसेट्स थे 1119 करोड़ के, 2022 में कंपनी के एसेट्स थे 1263 करोड़ के, 31 मार्च 2023 में 1504 करोड़ के कंपनी के एसेट्स थे। एज ऑफ 30 सितंबर दो, दो हज़ार तेईस, one thousand nine hundred forty two crore के कंपनी के एसेट्स थे। अगर मैं गाइस रेवेन्यू की बात करूं तो 2919 करोड़ के कंपनी के you know revenue था 2021 में, सारी फिगर्स आपकी करोड़ में। 2022 में 3484 का कंपनी का रेवेन्यू था। 31 मार्च 2023 में 4893 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था। 30 सितंबर 2023 में 2848 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था। जब दोनों फिगर्स को कंबाइन कर दोगे तो आपको 2023 का डेटा मिल जाएगा। और इस सारी फिगर्स के साथ है, पैट के साथ, बोरोइंग्स के साथ, रेवेन्यू, एसेट सबके साथ। अगर गाइस मैं पैट की बात करूं जो कि होता है आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, 2021 में कंपनी का जो पैट था वो 32.46 करोड़ का था। 2022 में जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था वो 33.67 का था। 31 मार्च 2023 में जो कंपनी का पैट था, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था, वो 64.07 का था। 30 सितंबर 2023 में जो कंपनी का पैट था, जो आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होता है, वो 40.04 करोड़ का था। गाइस अगर मैं बोरोइंग्स की बात करूं कंपनी के, जो फोर्थ पॉइंट आ जाता है आपका बोरोइंग्स का, जो 2021 में कंपनी की बोरोइंग्स थी वो 353 करोड़ की, 2022 में कंपनी की बोरोइंग्स थी 372 करोड़ की, और 31 मार्च 2023 में 505 करोड़ की बोरोइंग्स थी। और ये थोड़ी हमें हर ईयर इसमें इंक्रीज देखने को मिला है। पहले 353 थी, फिर 2022 में 372 हुई, फिर 31 मार्च 2023 में 505 करोड़ हो गई, और 30 सितंबर 2023 में 765 करोड़ की। और आपको पता है जो दोनों को फिगर्स को ऐड कर दोगे तो 2023 का आपको डेटा मिल जाएगा। तो इसमें हमें एक हैवी इंक्रीज, अच्छा खासा हैवी इंक्रीज बोरोइंग्स में देखने को मिला था, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट कंपनी का बन जाता है। सो गाइस अगर नेक्स्ट स्लाइड पे चलें, सो गाइस अब थोड़ा की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स जो होते हैं हमारे, उनके बारे में बात कर लेते हैं। सो गाइस जो कंपनी का आर ओ ई है, रिटर्न ऑन इक्विटी, वो 10.42 परसेंटेज का है। जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, आर ओ सी ई, वो 8.83% है। जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 1.99 का चल रहा है। ये हाई इसलिए ज्यादा है क्योंकि जो बोरोइंग्स है कंपनी पे, जो कंपनी पे आपकी बोरोइंग्स है वो बहुत ही ज़्यादा है, तो इसलिए 1.99 का इसका डेट टू इक्विटी रेशियो चल रहा है। अगर मैं प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करूं तो 4.82 का प्राइस टू बुक वैल्यू चल रहा है। गाइस अगर जरा पी रेशियो, जो आपका पी रेशियो आपको पता है, अगर आपने मेरी आईपीओ की वीडियो देखी है तो प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो जो होता है आपका, प्राइस अपॉन अर्निंग्स का, कि एक रुपए की अर्निंग पे प्राइस कितना शेयर का जस्टिफाइड है। तो प्री ipo जो कंपनी का पी रेशियो था 28.88 का था, पोस्ट ipo कंपनी का जो पी रेशियो था 26.22 का था। आई होप आपको ये सारी फिगर्स क्लियर हो गई होंगी अच्छे से। गाइस अब आप, और आपको की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स के बारे में जो हमने बात करी वो क्लियर हो गई होगी। गाइस अब जरा इशू साइज के बारे में बात कर लेते हैं कंपनी के, जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। 601.55, 602 करोड़ के आसपास का कंपनी का इशू साइज है जो हमने बात करी अभी। उसमें से जो आपका फ्रेश इशू है गाइस, उसमें से जो आपका फ्रेश इशू है वो अप्रॉक्सीमेटली 250 करोड़ का आपका कंपनी का फ्रेश इशू है। और अगर मैं ओएफएस की बात करूं जो कि आपका ऑफर फॉर सेल होता है, ओएफएस इस कंपनी का 351.55 करोड़ का निकल के आ रहा है। और जब हम दोनों को कंबाइन कर देंगे हमें टोटल इशू साइज अप्रॉक्सीमेटली 601.55 करोड़ का मिल जाएगा। सो गाइस अब जरा ला, लास्ट स्लाइड पे चलते हैं अपनी, थोड़ा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर लेते हैं, डेट्स के बारे में कि हमें किस कैटेगरी में कितना अलॉटमेंट है और GMP क्या चल रहा है। सो गाइस ओपनिंग आपकी इस ipo की होगी एक, बारह मार्च की, क्लोजिंग 14 मार्च की है, बेसिस ऑफ अलॉटमेंट 15 मार्च का है, रिफंड्स आपके क्रेडिट हो जाएंगे 18 मार्च को, और जो आपके क्रेडिट जो आपके Demat Account में शेयर्स आ जाएंगे वो आ जाएंगे आपके 18 मार्च को ही, जब रिफंड्स क्रेडिट होते हैं सेम डे ही आपके शेयर्स आ जाते हैं। और एनएसई और बीएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो हमारे एक्सचेंजेस हैं उस पर इस कंपनी की जो लिस्टिंग होगी वो 19 मार्च की होगी। गाइस प्राइस बैंड के बारे में बात कर लेते हैं, दो टू एट्टी से लेकर टू नाइनटी फाइव का प्राइस बैंड है और एक लॉट में आपके फिफ्टी शेयर्स हैं इस कंपनी के। आपको पता है रिटेल में एक कैटेगरी में हमें इन्वेस्टमेंट निकालनी होती है तो हम क्या करेंगे टू नाइनटी फाइव इंटू पचास, ठीक है, तुम्हारी एक लॉट की मिनिमम इन्वेस्टमेंट 14,750 रुपीस की निकल के आ जाएगी। रिटेल कैटेगरी में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट 13 लॉट की होती है, ये डेटा सारे आईपीओ में फिक्स्ड होता है, जो कि one lakh ninety one thousand seven hundred fifty निकल के आ रही है। अगर मैं स्मॉल एचएनआई कैटेगरी की बात करूं सो मिनिमम 14 लॉट की इन्वेस्टमेंट है, जिसकी वैल्यू मूल्यांकन two lakh six thousand five hundred rupees का है। स्मॉल एचएनआई कैटेगरी में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट आपकी 67 लॉट्स की है, जो कि आपकी वैल्यू निकल के आ रही है nine lakh eighty eight thousand two hundred and fifty rupees की। अगर मैं आपको पता है अगर मैं बिग एचएनआई कैटेगरी में अप्लाई करता हूं तो बिग एचएनआई कैटेगरी में जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट होती है उसमें हम जो स्मॉल एचएनआई कैटेगरी की मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट होती है अगर उसमें एक lot plus one lot add कर देते हैं तो 68 लॉट्स निकल के आता है, जो कि आपकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट होती है बिग एचएनआई कैटेगरी की। और गाइस अगर मैं जरा ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में बात करूं तो आपको पता है ग्रे मार्केट प्रीमियम हमेशा कट ऑफ प्राइस पे निकालते हैं। 280 हमारा फ्लोर प्राइस है और जो हमारा 295 है वो हमारा कट ऑफ प्राइस या कैप प्राइस उसको बोलते हैं। तो अभी जो कंपनी का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो अप्रॉक्सीमेटली 33 रुपीस का चल रहा है। जैसे कि हमने बात कर ली कि ओपन 12 मार्च को ये होगा। अब क्या आपको इसमें एक लॉट अप्लाई करना है नहीं करना, जो कंपनी का गाइस मेन नेगेटिव पॉइंट है 33 रुपीस का ऑलमोस्ट का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है। मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना क्या इसी सेक्टर में पीयर कंपैरिजन में मार्केट लीडर कौन सी कंपनी है, फटाफट कमेंट सेक्शन बताना। और परसेंटेज टर्म्स में 33 295 कितना बन रहा है, कितना percent grey market premium currently company का चल रहा है, अभी ये ओपन भी नहीं हुए उसके अकॉर्डिंग। सो गाइस ग्रे मार्केट की कंपनी का 33 का चल रहा है। मेन नेगेटिव पॉइंट गाइस यही है इसका कि जो कंपनी के बोरोइंग्स है वो बहुत ज्यादा है, क्योंकि कंपनी का फाइनेंसिंग का बिजनेस है, मार्केट से पैसा उठा के ये लगा रही है अपनी गाड़ियों में, गाड़ियां खरीदती है, सर्विसिंग करती है, तो बोरोइंग्स कंपनी में अच्छी खासी है। तो उसी की you know pre payment and repayment of loans के लिए, जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस के लिए कंपनी अपना ipo लेके आ रही है। अब हमें देखना है कि किस तरीके से सब्सक्रिप्शन हमें पहले दिन पर देखने को मिल रहा है, उसके अकॉर्डिंग हमें नेक्स्ट डे आप एक एक लॉट अपने हर फैमिली मेंबर के अकाउंट से, या फिर अगर आपको ज्यादा लॉट्स अप्लाई नहीं करने तो अपने ही डीमेट अकाउंट से एक लॉट आप अप्लाई कर सकते हो, डिपेंडिंग कि कितना किस टाइप का रिटेल सब्सक्रिप्शन या ओवरऑल सारी कैटेगरीज के अक्रॉस सब्सक्रिप्शन आपको देखने को मिल रहा है इस ipo में। सो गाइस वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि क्या व्यूज है आपके, जो मैंने आप लोगों के लिए ipo की वीडियो बनाई उसके ऊपर और इस कंपनी के ऊपर क्या व्यूज है आपके। सो गाइस कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। सो और गाइस बिना लाइक करे हमारी वीडियो को मत जाना, और अपने सारे फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जो ipo में एक एक लॉट you know apply करके पैसे कमाते हैं, जो जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, बट वो ipo में अलॉटमेंट you know पा के जब उनको एक लॉट मिल जाता है उससे वो पैसा बनाते हैं, उनके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना। So guys thank you for watching all our videos. Please like, share and subscribe to our channel. We'll be back with another great video for you guys. Thank you so much for watching. See you guys. Bye.